Hello Dosto नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों मैंने दो ऐसे स्टॉक लेके आया हूं जो आप लोगों के पोर्टफोलियो में होंगे। तो एक स्टॉक गिरेगा, एक स्टॉक भागेगा, ठीक है। दोनों स्टॉक को प्रॉपर न्यूज़ के अकॉर्डिंग आप लोगों को समझाने वाला हूं, क्या क्या रीज़न है गिरने और चढ़ने का जिसके कारण ये मोमेंटम पैदा होने वाला है, ठीक है। तो उसी बेस पे दोनों स्टॉक पे नज़र रखना है, फोकस में रखना है। और खैर दोनों स्टॉक तो इतने जोरदार है कि आप लॉन्ग टर्म की पोजीशन शानदार बना के चल सकते हो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं यही बोलूँगा, Profit guru channel को आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए और वहीं पर वीडियो पसंद आ रहा वीडियो को एक लाइक करके जरूर जाइएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में upstox and Angelbroking का लिंक दिया है, जाइए फटाफट से demat account open करवाइए और हमारे साथ Nifty bank Nifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए दोस्तों, ठीक है। तो चलिए सबसे फर्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं। लगभग देखिए तीन परसेंट तो गिरावट देखने को मिली, करीबन 11-12 पॉइंट की, करीबन तीन सौ बयासी रुपये पर स्टॉक आ चुका है। प्रीवियस क्लोज तीन सौ तिरानवे रुपये पिचहत्तर पैसे, स्टॉक गैप डाउन ओपनिंग होता है, हाई लगाता है तीन सौ चौरानवे रुपये तीस पैसे और लो लगाता है तीन सौ सतहत्तर रुपये पैंसठ पैसे। मतलब स्टॉक में काफ़ी इंटरेस्टिंग मूवमेंट हुआ। वॉल्यूम की मैं बात करता हूँ तो आप देख के चलेंगे करीबन एक लाख छत्तीस हज़ार का वॉल्यूम है इसका, ठीक है। बावन बिग का अभी हाल फिलहाल का है दोस्तों, बावन बिग का लो आप देख के चल सकते हो। मतलब ये चीज़ें सब हमें खास देखने को मिल रही है। डिलीवरी पैटर्न आप देख सकते हो, डिलीवरी पैटर्न आपको देखने को मिल रहा है दोस्तों करीबन छत्तीस दशमलव तिरसठ परसेंट का, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है उनचास लाख इक्यानवे हज़ार चार सौ इकसठ स्टॉक, मतलब इतनी क्वांटिटी आज की डेट में डिलीवरी ली गई है। वहीं कंपनी इंफॉर्मेशन आपको दिखाता हूँ तो आप सबसे पहला रीजन जान सकते हो कि रिजल्ट, इस कंपनी का रिजल्ट बेकार आया है। यहाँ पर आप देखिए दिसंबर क्वार्टर और सितंबर क्वार्टर, मतलब रिजल्ट ने इसका साथ नहीं दिया, मतलब जो क्वार्टर अर्निंग है उसने इसको धोखा दिया। जो एक, आप देख सकते हो इकतीस दिसंबर और तीस सितंबर का रिजल्ट आप लोगों के सामने, ठीक है। वहीं अगर मैं बात करता हूं शेयर होल्डर पैटर्न की, तो आप देखेंगे साठ दशमलव सड़सठ परसेंट का स्टेक प्रमोटर्स पास है, अड़तीस दशमलव पैंसठ पैंतीस परसेंट का stake retail investor and public के पास देखने को मिल रहा है। उसी बीच अगर मैं बात करता हूँ डिविडेंड, तो आप देख सकते हो कंपनी की कैसी बुरी हालत हुई है, डिविडेंड भी कंपनी ने दो हज़ार उन्नीस के बाद नहीं दिया। स्टॉक ने एक बार बोनस दिया था दो हज़ार उन्नीस में, ठीक है, उसके बाद बोनस नहीं दिया। वहीं पर अपन नजर डालते हैं दोस्तों कि क्या प्रमोटर्स ने अपना स्टेक गिरवी तो नहीं रखा हुआ है, तो थोड़ा सा जूम करता हूं, यहाँ पर नजर डालता हूं तो ये हमारे लिए काफ़ी एक अच्छी बात तो हो सकती है कि साठ दशमलव सड़सठ परसेंट के स्टेक में से प्रमोटर्स ने स्टेक को गिरवी नहीं रखा, मतलब ये काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है, ठीक है। उसी बेसिस पे मैं आपको एक बार चार्ट पे नज़र रखवाता हूँ।
पहली बात, अगर ये स्टॉक ढाई सौ रुपये पे मिलता है, दो सौ अस्सी रुपये पे मिलता है दोस्तों, ठीक है, इसी बेसिस पे अगर ये स्टॉक मिलता है तो आप इसको डेफिनेटली बाय करके चलिए, क्योंकि आने वाले दिनों में कंपनी का मोमेंटम जरूर बनेगा। लेकिन अभी इतनी पोजीशन का वेट करके चलिए, इतनी पोजीशन आपको डेफिनेटली मिलने वाली है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये एक बड़ा सा बड़ा ब्रोकरिंग फर्म बोल रहा है, जो मैं अब आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। सी एल एस ए ने रेटिंग दिया है किसका, सेल का, और ठीक वो एक दिन पहले दिया, लेकिन नहीं, वो एक महीने पहले भी दिया था इसने। अगर मैं आपको नीचे दिखाता हूं तो आपको देखने को मिलेगा, देखिए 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 यहां पर देखने को मिल रहा है Biocon share price slip after C L S A rating sell call, expert stock dip on ढाई सौ रुपये। मतलब एक महीने पहले, मतलब एक महीने पहले बोला था कि ढाई सौ रुपये तक ये स्टॉक आ चुक, आ सकता है। तो आप देखेंगे तो एक महीने के अंदर अंदर स्टॉक में अठारह परसेंट की गिरावट हो चुकी है, मतलब यहाँ से और गिरावट हो सकती है। तो आप कंपनी का वैल्यूएशन तो मार्केट में अच्छा है, थोड़ी कुछ चीज़ें हैं वो भी कंपनी का साथ नहीं दे रही है। आप देखेंगे Biocon post 19% dip in quarter net profit, मतलब करीबन 19% की गिरावट हुई है कंपनी के नेट प्रॉफिट में। तो ये इतनी बड़ी न्यूज़ दोस्तों इस स्टॉक में, इस कंपनी में देखने को मिल रही है। तो आप लोगों को क्या करना है, फोकस में रख के चलना है। अगर आप लोगों के पोर्टफोलियो में स्टॉक है तो और एवरेज मिला के चलना है, जो आप लोगों को आने वाले दिनों में आपका पैसा भी बचा के रखे और इस स्टॉक में आप लॉन्ग टर्म तक पोजीशन भी बना के रखो, ठीक है। तो इस दुविधा से आप निकल सकते हो, ये सोचने का मौका आप लोगों को जरूर मिल रहा है यहाँ पर, ठीक है। अब अपन चलते हैं सेकंड स्टॉक के ऊपर जो ऊपर जाने वाला है। देखेंगे तो लगभग दो परसेंट के आसपास का था, सात रुपये आठ रुपये, करीबन तीन सौ बयासी रुपये पैंतीस पैसे के आसपास। प्रीवियस क्लोज तीन सौ पिचहत्तर रुपये चालीस पैसे, स्टॉक ओपन होता है तीन सौ अट्ठासी रुपये के आसपास, तीन सौ चौरानवे रुपये पंचानवे पैसे का हाई लगाता है, लो लगा रहा है करीबन तीन सौ इकहत्तर रुपये पैंतालीस पैसे। मतलब स्टॉक में काफ़ी इंटरेस्टिंग मूवमेंट हुआ। उसी बीच अगर आप देखेंगे दोस्तों तो करीबन एक करोड़ अठहत्तर लाख क्वांटिटी का यहाँ पर हमें वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। स्टॉक ने सात जनवरी को अपना बावन बिक का हाई लगाया है, बावन बिक का लो आप देख सकते हो अप्रैल के महीने का है। वहीं अगर मैं बात करता हूं दोस्तों स्टॉक में डिलीवरी पैटर्न की, तो करीबन आठ दशमलव आठ परसेंट का डिलीवरी पैटर्न देखने को मिल रहा है, जो काफ़ी अच्छा है। तो आप देखेंगे तो करीबन पंद्रह लाख अट्ठासी हज़ार आठ सौ पचपन क्वान्टिटी देखने को मिल रही है इस स्टॉक में। मतलब जो पोजीशन है वो काफ़ी एक्टिव देखने को मिल रही है। जिसके बेसिस पे अगर मैं आपको बताता हूँ कंपनी इन्फॉर्मेशन पे कुछ चीज़ें डार्कनेस पे अपन देखते हैं तो आप देखिए ये स्टॉक ऊपर क्यों भागेगा। सबसे बड़ा रीजन क्वार्टरली रिजल्ट। देखिए कितना शानदार क्वार्टरली रिजल्ट आया, क्योंकि जब से लॉकडाउन लगा था, कोरोना का पीरियड चल रहा था, जब से मेटल में इस, इस कंपनी के जो सरिये से, जैसे कि आप देखते हैं आपके घर बनाने में काफ़ी यूज़ आते हैं, जितने भी मेटल की चीज़ें थी वो काफ़ी तेज़ी से सेल हो रही थी। तो आप देख सकते हो दो लाख बयासी हज़ार नौ सौ रुपये का प्रॉफिट और सितंबर क्वार्टर में एक लाख उनहत्तर हज़ार दो सौ रुपये का प्रॉफिट, मतलब सीधे सीधे देखें तो एक लाख बीस हज़ार तक का प्रॉफिट हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। उसी बीच अगर आप देखेंगे शेयर होल्डर पैटर्न तो चौवालीस दशमलव जीरो सात परसेंट का स्टेक प्रमोटर्स के पास है और पब्लिक एंड रिटेल इन्वेस्टर के पास आप देख सकते हो पचपन दशमलव तैंतालीस परसेंट का देखने को मिल रहा है। तो उसी बीच हम नजर डालते हैं क्या प्रमोटर्स ने अपने स्टेक को गिरवी रखा है, तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, हाँ आपको देखने को मिल रहा है नौ दशमलव चौहत्तर परसेंट का स्टेक प्रमोटर्स ने गिरवी रखा हुआ है, मतलब काफ़ी कंडीशन खराब है। अब आप बोलोगे दोस्तों कि ये स्टॉक भी हो सकता है गिर सकता है, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, क्योंकि जो बड़ी बड़ी ब्रोकरिंग फर्म है वो इसके साथ देखने को मिल रही है। खैर इसके कंपेरिजन में अगर मैं टाटा स्टील की बात करूं तो वो स्टॉक भी आप उसको भी कवर करके चल सकते हो, क्योंकि वो टा-, टाटा ग्रुप का स्टॉक है। और अभी अगर मैं बात करता हूं एक दिग्गज इन्वेस्टर की जिसका नाम है राकेश झुनझुनवाला, उनका फोकस अभी टाटा स्टॉक के ऊपर आ रहा है। जितने भी टाटा ग्रुप के स्टॉक है उनके ऊपर ही आ रहा है, वो उसी में बाइंग पोजीशन बना रहा है। तो आप लोग इस न्यूज़ का भी ध्यान रखिए, इस स्टॉक को भी ध्यान में रखिए। अब मैं इसका न्यूज़ बताता हूं आप लोगों को।
टाटा स्टील कितना जोरदार परफॉर्मेंस दे रहा है। एक शेयर मतलब आपको बताया मैंने अपसाइड जाने का, एक शेयर बताया मैंने नीचे जाने का, दोनों का रीजन भी आप लोगों को बताया हूं क्योंकि काफी तगड़े स्टॉक है। अगर मैं बात करता हूं छह महीने की, छह महीने का परफॉर्मेंस अगर आप इसी स्टॉक का देखेंगे तो आपको देखने को मिल रहा है चौरासी से पिचासी परसेंट का रिटर्न इस स्टॉक ने छह महीने में दिया है। पाँच साल की मैं बात करता हूँ तो पाँच साल में देखिए स्टॉक में यहाँ पर लगभग करीबन ढाई सौ परसेंट से ऊपर का रिटर्न था, यहाँ पर आने के बाद स्टॉक में गिरावट आ गई, लेकिन अब वो ढाई सौ परसेंट के भी ऊपर निकल चुका है ये स्टॉक। पाँच साल में आप देखेंगे तो आपको देखने को मिल रहा है लगभग लगभग आपको दो सौ अस्सी परसेंट तक का रिटर्न यहाँ पर देखने को मिल रहा है पाँच साल में। तो ये जो दोनों स्टॉक जो मैंने आप लोगों को बताए हैं, एक मेटल सेक्टर से एक फार्मा सेक्टर से, इनको फोकस में रख के चलिए, जो आने वाले दिनों में आप लोगों को मोमेंटम तो देंगे लेकिन कुछ गड्ढे में भी डाल सकते हैं, जिसके लिए बायोकॉन पे खास करके फोकस, जेएसडब्ल्यू स्टील में उससे डबल खास फोकस, क्योंकि ये अपसाइड जाएगा, बायोकॉन नीचे आएगा। ये चीज़ें आप लोगों को मैंने बताया है। तो इसी चीज़ के साथ अब मैं इसी अपडेट के साथ इस वीडियो को क्लोज करता हूँ। वीडियो को क्लोज करते समय यही बोलूँगा, वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि डेली बेसिस पे इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहता हूँ। Thank you दोस्तों।